तो गाईस आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम बना सकते हैं ये टीवी रिमोट कंट्रोल का छोटा सा सर्किट जिसे आप अपने रिमोट कंट्रोल कार रिमोट कंट्रोल टॉइज में इस्तमाल कर सकते हों तो guys सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है एक transistor BD140 जिसका नाम है एक IR receiver 1738 नमबर वाला और एक capacitor जो 470μF का होगा जिस 16V का तो guys इन तीन component की मदद से आज हम यह चोटा सा सर्कुट बनाने वाले सबसे पहले यह जो ट्रांजिस्टर है इसका चमकीला हिस्सा उपर की तरफ करके मैं इसे helping hand में लगा लूँगा यहाँ पर आप देख सकते हो इसके तीन लेक्स है ओके और यह हमारा IR receiver इसमें जो उबरा ह हुआ इससा है IR receiver का इसे हम ऊपर की तरफ करके हमारे transistor की उपर रखतेंगे कुछ इस तरीके से अब इसके first लेको और third लेको हमें transistor के साथ शोल्डर कर लेना है लेकिन बीच वाले लेक को नहीं इसलिए को नीचे कर ले रहा हूँ यह हमारा ट्रांजिस्टर है जिसके लेक को में नीचे की तरफ' बंड कर ले रहा हूँ कुछ स्थ तरीके से जैसा कि आप स्क्रिन पर शोल्डर कर लूँगा अब यहां पर मैं जैसे शोल्डर कर रहा हूं कुछ इसी तरीके से आपको भी शोल्डर करना है वीडियो पसंद आने पर दोस्तों लाइक जरूर करिए अब यहां पर देखिए इसके जो लेक्स है काफी जादा बड़े हैं तो मैं नेल कटर की मदद से यहां पर इसे कट कर रहा हूं यह जो पीचवाला लेग है इसे भी हम थोड़ा सा श्रिंक कर लेंगे कुछ इस तरीके से क्योंकि हमें जो कंपोनेंट बनाना है हमारा वह काफी छोटा बनाना है इस वाज़े से तो यहां पर जो हमारा कपैसिटर है इसके भी लेक्स को मैं थोड़ा सा कट कर लोंगा नेल कटर की मदद से अब यहाँ पर दोस्तों यह इलेक्ट्रोलेटिक कपैसिटर में माइनस टर्मिनल के लिए श्रिप दिया होता है तो इस ट्रिप को आपको लेफ्ट हैंड साइट की तरफ कुछ इस तरीके से रखके शोल्डर कर लेना है दोस्तों इस सर्किट का डाइग्राम आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है उस लिंक पर जाके एक फोटो मिलेगा उसमें आपको डाइग्राम मिलेगा तो बेफी कर रही है अगर लेक पर शोल्डर कर लेंगे और इसका जो माइनस टर्मिनल है वह आया रिसीवर की मिडल ओले पिन में शोल्डर होगा यहाँ पर मैंने एक छोटी सी मोटर ले लिया हूँ आपको यह जो कंपोनेंट है चला कर बताने के लिए कि इस तरीके से वर्क करता है तो यह मोटर का 场 जो माइनस टर्मिनल है वह आया रिसीवर को बीच वाले पॉ该ंट में लगे गा और जो मोटर का प्लस टरमिनल है वह त्रांजिस्टर के वीच वाले पॉइंट पर लगsels पोइब या याद रखि हमने रिसीवर और ट्रांजिस्टर के बीच वाले को अलग-अलग किया था तो देखिए, पावर इंपुट के लिए ये वायर है, जो की ट्रांजिस्टर और आयर रिसीवर के थर्ड लेग पे लग रहा है, और जो दोनों माइनस वायर है, जो मोटर के तरफ से आ रहे हैं, उन दोनों को मैंने आयर रिसीवर के मिडल ओले पिन में लगा है, कुछ इस त तो यहाँ पे हमारी जो वायरिंग है पूरी तरह कंपे ओ चुक है, यहाँ पर मैंने एक छोटा सा टायर ले लिया रहा है, मोटर में लगाने के लिए, अब stereo में लगाने के लिए, अब हम यहाँ पे बैटरी बे अटेच कर देंगे इसमें यहाँ पर मैंने चोटी सी 3.7 वोल्ट की बैटरी लिया है यहाँ पर directly मैं बैटरी को connect कर दे रहा हूँ इसलिए मैंने यहाँ पर GST connector लागा था ताकि मुझे कोई इसमें switch ना लगाना पड़े अब हमारा circuit जो है पूरी तरह बनके ready है यहाँ पर मैंने मेरे setup box का remote ले स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि हमारी motor जो है output ले रही है और motor spin हो रही है तो दोस्तों काफी भाईयों को काफी दोस्तों को यह चीज लगती है कि यह fake video है कुछ अलग तरीगे से मैं इसमें कुछ अलग तरीगे से कही और से कोई remote से handle कर रहा हूँ या कही और से इसे power दे तो इसी कोई चीज ने है दोस्तों आप देख सकते हो मैं motor को आपको उठा कर भी दिखा रहा हूँ यहाँ पर कोई wire या इसी कोई चीज connected ने है दोस्तों वीडियो पसंद आने पर लाइक करिए और आप यह दोनों वीडियो भी देख सकते चैनल को सब्सक्राइब शरूर कर है